वेल्कम बैक टू मैं चैनल और मैं हूँ आपका दोस्त क्लिनिकल कंसल्टेंट ओप्टोमेट्रिस श्यांब आप देख रहे हैं ये शुदा देवी आई केर यूटूब चैनल आपका हमारे यूटूब चैनल पे बहुत अधिक स्वागत है तो फिर से हम आगए एक नई वीड आपको मिलाते हैं कि आज हमने जो निश्वल कैम्प लगाया था वह एक स्कूल में लगाया था तो अभी हम हम देखते हैं आप की मैंने कितने सारे बच्चों की आई चेक अप की है तो सबसे पहले हमें एक रूम ढूंदना था जो की सच्छ मीटर का और जिसमें की दूरी मीटर कि हो क्योंकि हमें वहां से ज्चों की सब्सक्राइब, और दीरियुर सारे बच्चों का आई टेस्ट करना स्टार्ट कर दिया था जैसा कि आप देख रहे हैं ये बच्चे खड़े हुए हैं अपने बारी का इंतिजार कर रहे हैं और एक ये मैम बता रही है वहां से लेटर्स की कौन सा पढ़ना है और ये मैंने इस बच्चे की आँख को अकुलूट कर रखा है कि ये अलग से अकुलूडर आता है मैंने ये लिया था तो इससे एक आँख को हमने अकुलूट कर रखा है ताकि वो अपनी लेफ्ट आई से अच्छे से भी जो लेटर्स लिखे हुए हैं वो आराम से पढ़ना कि आप देख रहे हैं मैं कन्वर्जन एक्सराइस के थूरू मैं उस बच्ची की आख में देख रहा हूं कि उसको स्क्विंट तो नहीं है धीरे-धीरे मैंने सारे बच्चों का आई चेक अप स्टार्ट कर दे थे आख चेक करते करते तभी हमारे पास एक बच्चा आया था तो उसे अब हम आपको दिखाते हैं हाँ ये बच्च्च दी कारण जो उसकी कॉर्णिया थी वो पूरी उपेसिटी से भर गए थी यानि की पूरी सफेदी आ गए थी कॉर्णिया पर ओपसिटी आ जाती है उसमें कुछ ऐसी उपसिटी होती है जिनका ट्रीटमेंट नहीं होता अगर वह एक बार खराब हो जाती है तो जल्दी सही नहीं होती वैसा ही इस बच्चे के साथ भी था इसकी एक आग बिल्कुल जो की नश्ट हो चुगी थी और जो राइट वाली आई है वो बिल्कूल सही राइट वाली आई से काफी अच्छे तरीके से पढ़आ रहे हैं उस है सही से ब स्कताव क्या नाम हो पर आपकोर कोंसे किलास मे ओ कांड रहे वह अब द Mouse a aerospace पाने रहते हैं पाने रहते हैं आपके क्या नाम पता है तुमें लाम ने को तुमें तो जैसा कि आपने देठा आज गैंप में पेशेंट्स का अब इतने चोपे से बच्चों का आई चेकप और उनको बशुल परामार्श दिया था एक इन संवें सबसे जाला जो मुझे पेशेंट्स होजारा मिले थे तो वह एम्प्लोपिक थे जिने पता ही नहीं तक अप्य प्रिशेंट्स थे अब मैं आपको बता दूं अप्लोपिय यह होता है कि एक आपका धिमाग के जो सेंस होते हैं जहां अमारा जो विजन होता वहा कि वह एक आप बंद करके जो अपने जैसे रूप में आ जाएगी तो कई बच्चों ने इसको फॉलो भी किया था और आप जैसा कि आप देखा कि बच्चे से लेके बड़े भी हमारे कैम्प में आये हुए थे तो हमने काफी के लोगों की जाच और जो कि यह बात पता चली है कि आज के टाइम पर जो अंबलविट पेशेंट हैं बच्चे हैं जिन्हें जो दूसरों से नहीं कह पाते हैं यह स्क्रीनिंग होना उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप ऑप्टोमेटरिस्ट हैं या इस वीडियो के देखने हैं तो ज्य क्या करेंगे कि उसमें आपको मज़ा आया होगा और हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज हमारे चैनल इस्वादर दोगी आई कि एक करें को आपका एक शेयर किसी की आपकी रौशनी बचा सकता है अगले वीडियो नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस् अगए।